सभी श्रोताओं को मेरा नमस्कार। स्वागत करता हूं मैं आप सभी का हमारे हिंदी सीरीज के इस webinar में। आज का हमारा webinar काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं volume and open interest. Volume का कॉन्सेप्ट तो काफी सिंपल है और सभी ट्रेडर्स उसे अच्छे से समझते भी हैं, लेकिन OI को समझने में ट्रेडर्स को काफी कठिनाई होती है और हमेशा कंफ्यूजन बना रहता है। इसीलिए ये webinar हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं। इस webinar में मेरा प्रयास ये रहेगा कि आपको सरलतापूर्ण एग्जाम्पल्स के साथ Open Interest का कॉन्सेप्ट समझाऊं। This webinar and all the information contained herein is for educational purposes only and should not be construed as trading or investment advice. Streak AI Technologies does not provide any trading or investment advice. तो आइए इस webinar को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि कौन से टॉपिक्स हम कवर करने वाले हैं अपने इस webinar में। सबसे पहले हम जानेंगे कि volume एंड Open Interest के बारे में क्यों सीखना चाहिए। फिर हम देखेंगे कि volume क्या होता है, Open Interest क्या होता है, Open Interest के कुछ एग्जाम्पल्स देखेंगे, Price, Volume और OI को कंबाइन करके किस प्रकार से एनालिसिस करते हैं, स्कैनर के एग्जाम्पल्स देखेंगे और Strategy के एग्जाम्पल्स भी देखेंगे। So volume and open interest के बारे में क्यों सीखना चाहिए हमें? Volume अकेला जो है इतना इफेक्टिव नहीं होता है डेरिवेटिव्स मार्केट में एनालिसिस करने के लिए। जब आप Price, Volume और Open Interest को कंबाइन करते हैं तभी आपको एक बेटर पिक्चर मिलती है मार्केट की कि ट्रेडर्स मार्केट में क्या कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, ये जो है तीनों को कंबाइन करके आपको हेल्प मिल सकती है डिटरमाइन करने में कि न्यू ट्रेडर्स जो हैं वो रैली या फिर सेल ऑफ में पार्टिसिपेट कर रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं। The concepts can be easily understood with a few examples. Volume क्या होता है? सो, मार्केट जो है वो बायर्स एंड सेलर्स से बनता है, करेक्ट? जब वो एक पर्टिकुलर Price पे अग्री करते हैं एक दूसरे को शेयर्स एक्सचेंज करना, तब जाके एक ट्रेड होता है। सो, मान लीजिए कि आपने मुझे एक शेयर बेचा, तो इसका मतलब ये है कि एक Volume इंक्रीज हुआ उस शेयर में, करेक्ट? सिंपल है। What is open interest? Open interest क्या होता है? Open Interest बेसिकली होता है नंबर ऑफ आउटस्टैंडिंग फ्यूचर्स और ऑप्शंस कॉन्ट्रैक्ट। अब आउटस्टैंडिंग का क्या मतलब है? Number of contracts which have not yet been settled, यानी कि वो कॉन्ट्रैक्ट जो अभी तक सेटल्ड नहीं हुए हैं और ओपन है मार्केट में इस टाइम पे। अगर आपको अभी भी कंफ्यूजन है कि ये आउटस्टैंडिंग क्या है, ओपन क्या है, अनसेटल्ड या फिर सेटल्ड क्या है, do not worry, आगे चल के हम एग्जाम्पल देखने वाले हैं, उससे आपको काफी चीजें अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। Open Interest जो है वो सिर्फ डेरिवेटिव्स मार्केट में अप्लाई करता है, कैश मार्केट में अप्लाई नहीं करता है। So futures and options market only. OI जो है वो आपको एक बेटर पिक्चर प्रोवाइड करता है ऑप्शंस trading एक्टिविटी या फिर फ्यूचर्स trading एक्टिविटी के बारे में, और मनी फ्लो किस प्रकार से हो रहा है फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस मार्केट में।
Open interest examples देखे जाएं किस प्रकार से trading होती है एंड कैसे वो इंपैक्ट करता है Open Interest को, उसके एग्जाम्पल्स हम यहां पे देखने वाले हैं। सो, uh, मान लीजिए कि ये डे वन है trading का, uh, आज ही जो है निफ्टी का कॉन्ट्रैक्ट इंट्रोड्यूस हुआ है और अभी तक कोई trading उसमें हुई नहीं है और हमारे पास दो ट्रेडर्स है यहाँ पे, mister Abhishek and mister Jairaj. So mister Abhishek को लगता है कि निफ्टी जो है वो गिरने वाला है, यानी कि नीचे जाएगा, बट मिस्टर जयराज बुलिश है मार्केट में, उन्हें लगता है कि निफ्टी ऊपर जाने वाला है। सो ऑब्वियसली मिस्टर अभिषेक ने डिसाइड किया कि अब वो टेन कॉन्ट्रैक्ट्स जो है राइट करना चाहते हैं या फिर सेल करना चाहते हैं निफ्टी के। सो, उन्होंने पोजीशन बनाई माइनस टेन और उन्होंने जो टेन कॉन्ट्रैक्ट सेल किए वो खरीदा गया मिस्टर जयराज के द्वारा। सो, जैसे कि आप यहां पे देख पा रहे हैं, बिफोर यानी कि इस ट्रेड से पहले मिस्टर अभिषेक का पोजीशन जीरो था, ट्रेड के बाद माइनस टेन हो गया है। एंड सिमिलरली मिस्टर जयराज का पोजीशन नेट पोजीशन पहले जीरो था और इस ट्रेड के बाद वो टेन कॉन्ट्रैक्ट्स लॉन्ग है, यानी कि उनके पास दस निफ्टी के कॉन्ट्रैक्ट्स हैं जो उन्होंने खरीदा है मिस्टर अभिषेक से। सो, यहां पे बहुत ही सिंपल है अब Volume को समझना। Volume भी टेन है और Open Interest भी टेन है और चेंज इन Open Interest भी टेन है, because यहां पे दस नए कॉन्ट्रैक्ट्स इंट्रोड्यूस हुए हैं मार्केट में। Very simple example day one का, राइट। I hope आप सभी को समझ आ गया है। अगर आपको किसी भी प्रकार का डाउट आता है इस webinar में, कमेंट में तुरंत लिख के बताइए, मैं जरूर आपको रिप्लाई करूंगा। एंड, uh, आप चाहें तो ईमेल भी कर सकते हैं, support at the rate Streak dot tech, ये हमारा सपोर्ट ईमेल आईडी है, वहां पे आप लिख के हमें सारे डाउट्स अपने पूछ सकते हैं। सो, आइए आगे बढ़ते हैं अब और देखते हैं कि दूसरे दिन क्या होता है। ये डे वन की समरी यहां पे हम देख रहे हैं। Mister Abhishek ten short positions, mister Jairaj ten long positions और Open Interest जो है टेन हो गया है because ten नए कॉन्ट्रैक्ट्स बनाए गए हैं जो कि मिस्टर अभिषेक ने राइट किए हैं यहां पे, राइट। और, uh, यहां पे जो हम Volume एंड Open Interest है वो लॉट्स में कंसिडर कर रहे हैं। So day two, day two पे आ जाते हैं। दूसरे दिन क्या होता है, सिनेरियो वन, केस वन, यानी कि दो केसेस में बात करने वाले हैं हम डे टू की। दो एग्जांपल्स देखेंगे कि केस वन में क्या होता है और केस टू में क्या होता है। केस वन में मान लीजिए कि यही दो ट्रेडर्स हैं आज भी, mister Abhishek and mister Jairaj. अब मिस्टर अभिषेक जो है वो निफ्टी पे थोड़े कम बेरिश हो गए हैं, सो वो चाहते हैं अपने शॉर्ट पोजीशंस को कम करना। पहले उनके पास माइनस टेन शॉर्ट्स थे, अब वो चाहते हैं कि वो उनके माइनस सेवन हो जाए, तो वो बाय करते हैं तीन कॉन्ट्रैक्ट, राइट। और यहीं पे मिस्टर जयराज को यह लगता है कि I am a little less bullish now, उनको थोड़ा सा बेरिशनेस आ गया है, तो वो चाहते हैं कि वो थोड़े से अपने लॉन्ग पोजीशंस जो है वो कम कर दे। तो वो तीन कॉन्ट्रैक्ट्स जो हैं सेल करते हैं। किसको सेल करते हैं? मिस्टर अभिषेक को। तो मिस्टर अभिषेक ने अपने तीन पोजीशंस क्लोज कर दिए और यहाँ पे, अ, मिस्टर जयराज ने अपना, अ, पोजीशन प्लस टेन से माइनस सेवन कर दिया है, प्लस सेवन कर दिया है, not minus seven, right. So यहाँ पे, अ, आई होप आप ट्रांजैक्शंस को समझ चुके हैं। आइए अब देखते हैं कि इसका इंपैक्ट क्या होता है Volume और Open Interest पे। सो, तीन कॉन्ट्रैक्ट्स ट्रेड हुए हैं टोटल, राइट, यहां से यहां गए हैं। So volume of the day is three. Open interest कितना होगा, ये इंटरेस्टिंग पार्ट है, प्लीज इससे बहुत ही ध्यान से सुनिए। Open Interest जो है वो सेवन है, okay, total open interest, cumulative open interest and change in open interest minus three, because पहले मार्केट में तो टेन कॉन्ट्रैक्ट्स थे टोटल, राइट, बट अब जो है कॉन्ट्रैक्ट्स कम होके तीन रह गए हैं बस, because mister अभिषेक ने तीन अपने पोजीशंस को क्लोज कर दिया है। सो, uh, आई होप आप ये एग्जाम्पल को अच्छे से समझ चुके हैं। एंड अगेन यहाँ पे एक और चीज मैं क्लैरिफाई कर देना चाहूंगा, यहाँ पे जो हम Volume देख रहे हैं वो पर डे देख रहे हैं, each day, but open interest जो है वो हम क्यूमुलेटिव Open Interest देख रहे हैं, right. So this is scenario one. मान लीजिए कि ये ट्रेड ना होके कुछ और ट्रेड हुआ होता, राइट, डे टू ही है, बट मान लीजिए कि ये ट्रेड कभी नहीं हुआ, still we are here day one पे। डे टू जो आया उसमें केस टू ये हो गया, मिस्टर आदर्श जो एक थर्ड ट्रेडर है वो स्टेप इन कर गए, राइट। सो अब क्या हुआ, I think Nifty is not so bearish now. Same mister Abhishek को लगता है इतने बेरिश नहीं है, बट मिस्टर जयराज से कॉन्ट्रैक्ट खरीदने की जगह वो अब मिस्टर आदर्श से कॉन्ट्रैक्ट खरीद रहे हैं, राइट, इन केस टू। सो हम यहां पे, आई होप आप, uh, इसको कैंसिल आउट कर दे रहे हैं। मान लीजिए कि ये ट्रेड कभी हुआ ही नहीं था, ये जस्ट एग्जाम्पल के लिए था केस वन, करेक्ट। सो यहां पे देखिए अब क्या हो रहा है, अ, नए ट्रेडर आ गए हैं मार्केट में, मिस्टर आदर्श, उन्हें लगता है कि निफ्टी जो है बेरिश रहने वाला है, सो ऑब्वियसली वो शॉर्ट पोजीशन बनाना चाहेंगे, राइट। सो उन्होंने, अ, तीन सेल किए और वो खरीदा किसने, मिस्टर अभिषेक ने खरीदा वो तीन कॉन्ट्रैक्ट, because उनको अपने शॉर्ट पोजीशंस रिड्यूस करने थे। वो थोड़े से हल्के से बुलिश हो गए थे मार्केट में, उन्हें लग रहा था इतना ज्यादा तो बेरिश नहीं होगा निफ्टी, करेक्ट। सो यहां पे भी जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं वो तो तीन एक्सचेंज हुए हैं, volume of the day will be three, but total open interest ten unchanged. क्यों? क्योंकि यहां पे कोई क्लोज नहीं हुआ है पोजीशन, कॉन्ट्रैक्ट जो है क्लोज नहीं हुए हैं, खत्म नहीं हुए। यहां पे आप देख पा रहे हैं जो माइनस थ्री यहां से जो थ्री शॉर्ट पोजीशंस थे वो मिस्टर अभिषेक से मिस्टर आदर्श को ट्रांसफर कर दिए गए हैं बस, राइट। माइनस सेवन माइनस थ्री, यानी कि मार्केट में तो अभी भी टोटल टेन कॉन्ट्रैक्ट्स ही हैं, बट जो हमने पहला केस वन देखा था उसमें क्या हुआ था, क्लोज हो गए थे, अब सिर्फ सेवन कॉन्ट्रैक्ट्स बचे थे माइनस में, इसीलिए Open Interest हमारा सेवन था और चेंज था minus three. So I hope again आप समझ चुके हैं। हम मानेंगे कि सिनेरियो टू हुआ था डे टू पे, सिनेरियो वन हुआ नहीं था, right. So after day two क्या है, mister Abhishek seven short positions, mister Jayraj के पास टेन लॉन्ग पोजीशंस है और मिस्टर आदर्श के पास थ्री शॉर्ट पोजीशंस हैं जो कि नए ट्रेडर मार्केट में आए थे। सो, हमारा total open interest after day two considering case two हुआ था डे टू पे इज टेन। अब आ जाते हैं डे थ्री पे। अब I want to add to my shorts. Mister Adarsh को लगता है कि मार्केट जो है बहुत ही ज्यादा बेरिश होने वाला है और जो कि इन्होंने माइनस थ्री शॉर्ट पोजीशंस बनाए थे, अब वो चाहते हैं कि और भी ज्यादा शॉर्ट पोजीशंस बनाए जाएं, उन्हें और सेवन शॉर्ट्स करने हैं, राइट। सो उनको टोटल माइनस थ्री से माइनस टेन पोजीशन पे जाना है। तो ये सेल करना चाहते हैं माइनस सेवन और किसी रीजन से मिस्टर अभिषेक जो है अपने टू शॉर्ट्स को, दो शॉर्ट्स को क्लोज करना चाहते हैं एंड मिस्टर जयराज जो हैं वो बुलिश हो गए हैं, वो अपने लॉन्ग कॉन्ट्रैक्ट्स में ऐड करना चाहते हैं और पहले तो उनके पास टेन ही था, वो प्लस फिफ्टीन करना चाहते हैं अब। सो अगेन यहां पे क्लियरली आप देख पा रहे हैं जो मिस्टर uh, अभिषेक का पोजीशन है माइनस सेवन से माइनस फाइव पे आ जाएगा और मिस्टर जयराज जो है प्लस टेन से प्लस फिफ्टीन पे आ जाएंगे। अगेन जो कि हमारा इंपॉर्टेंट, सॉरी यहां पे डे थ्री होना चाहिए, डे वन नहीं बल्कि डे थ्री का फिगर्स है ये। Volume of the day seven, seven contracts जो हैं एक्सचेंज हुए हैं, सेवन इन्होंने सेल किया है मिस्टर आदर्श ने, uh, दो गए मिस्टर अभिषेक को एंड पांच गए मिस्टर जयराज को। So volume is seven. Total open interest, total open interest जो है फिफ्टीन है। कैसे? पहले क्या था टेन, करेक्ट, माइनस सेवन कॉन्ट्रैक्ट्स यहां पे सेल करने थे आदर्श को, सो उसमें से दो तो यहां आ गए, मिस्टर अभिषेक ने अपना पोजीशन क्लोज कर दिया, माइनस सेवन से माइनस फाइव कर दिया, और जो कि पांच बचे थे वो यहां पे है। सो दो जो है, दो कॉन्ट्रैक्ट साथ में से वो तो यूज अप हो गए प्रीवियस कॉन्ट्रैक्ट को क्लोज करने में, नए जो बने हैं वो पांच ही बने हैं, that is why plus five and total open interest हमारा हो जाता है फिफ्टीन यहां पे। I hope आप समझ चुके हैं। सो आफ्टर डे थ्री क्या है, मिस्टर अभिषेक के पास माइनस फाइव है, मिस्टर जयराज के पास पंद्रह लॉन्ग है एंड मिस्टर आदर्श के पास दस शॉर्ट्स हैं।
और टोटल Open Interest हो जाता है 15। सो ये था सिनेरियो। I hope आपको इन तीनों एग्जाम्पल्स के थ्रू काफी क्लैरिटी मिल गई होगी। बाद में जाके, आगे जाके मैं आपके साथ एक चार्ट, समरी चार्ट भी आपके साथ शेयर कर दूंगा, जिसको आप देखते ही कभी भी कोई भी ट्रांजैक्शन से आप फिगर आउट कर पाएंगे कि Open Interest पे क्या इंपैक्ट रहने वाला है, राइट। यहां पे एक नोट भी है, इंपॉर्टेंट नोट, जो नंबर ऑफ ओपन कॉन्ट्रैक्ट्स हैं वो इक्वल टू होता है OI, जो कि हमने देखा अभी, एंड OI वैल्यू जो है फीड्स में, अगर आप चार्ट देखते हैं तो काफी जगह चार्ट्स में it is shown as open contracts into the contract lot size, similar to how open positions in portfolio can be shown as positions into contract size. So confuse होने की ज्यादा जरूरत नहीं है यहां पे। बेसिकली मीनिंग यही है कि कहीं-कहीं आप देखेंगे कि जो Open Interest एंड Volume जो है वो नंबर ऑफ लॉट्स में दिखाया जाता है एंड कहीं-कहीं जो है उसको मल्टीप्लाई कर दिया जाता है लॉट साइज से। That's all. सो अब इसको हम यूज कैसे करें, कैसे स्कैनर्स बनाएं, कैसे Strategies बनाएं प्रैक्टिकली, उस चीज को हम करके देखने वाले हैं। स्कैनर एग्जाम्पल वन, इस स्कैनर में हम क्या कर रहे हैं, इस स्कैनर में हम आइडेंटिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं वो कॉन्ट्रैक्ट्स जिनमें Open Interest लगातार जो है लास्ट फाइव कैंडल्स में ऊपर जाता रहा है, राइट। सो अगर ऐसे हमें स्टॉक्स ढूंढने हैं या फिर कॉन्ट्रैक्ट्स ढूंढने हैं तो कैसे किए जाएं, आइए हम Streak प्लेटफॉर्म पे चलते हैं, इसे प्रैक्टिकली बना के चेक करते हैं। सो Streak प्लेटफॉर्म पे जाने के लिए आपको ये वेबसाइट ओपन करना है, S T R E A K dot T E C H, जो आपको Streak पे ले जाएगा। आप अपना ब्रोकर अकाउंट यूज करके वहां पे लॉगिन करेंगे एंड स्कैनर्स और Strategies को यूज कर पाएंगे। सो आ गए हैं आप Streak प्लेटफॉर्म पे। आइए चल के उस स्कैनर को बनाते हैं। स्कैनर बनाने के लिए आप डैशबोर्ड पे जब आ जाएं तो अब आप स्कैनर्स में जाएंगे और फिर क्रिएट स्कैनर पे क्लिक करेंगे, राइट। सो मान लीजिए कि मुझे एनएफओ फ्यूचर्स, जो भी फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट हैं सब में मुझे स्कैन करना है कि किसमें किसमें OI इंक्रीज हो रहा है। सो, यहां पे मैं बोलूंगा period mean, period mean function का यूज करना होगा। फाइव, हम फाइव कैंडल्स कंसिडर कर रहे हैं। आप अपने हिसाब से यहां पे अगर आपको लास्ट तीन कैंडल्स में चेक करना है तो तीन, चार, पांच, टेन कुछ भी आप यहां पे डाल सकते हैं। So let's put open interest, open interest offset zero, यानी कि प्रेजेंट कैंडल का Open Interest minus open interest minus one, right. So हमने क्या किया, प्रेजेंट कैंडल का open interest minus previous candle का Open Interest किया है। अगर Open Interest राइजिंग है तो इसका डिफरेंस जो है हमेशा हायर देन जीरो होगा, राइट। प्रेजेंट माइनस प्रीवियस जो है हायर देन जीरो होगा। So for example previous candle में मान लीजिए फॉर एग्जांपल OI 99 था, अभी जो है OI जो है 100 हो गया है। सो 100 माइनस 99, हाँ, 1 होगा जो कि हायर देन जीरो है। सो उसी कॉन्सेप्ट का हम यहां पे इस्तेमाल कर रहे हैं। आइए इसको एक नाम दे देते हैं और इसको रन करते हैं। सो, यहां पे ये सारे जो हैं फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट हमें मिल गए हैं जिसमें OI लगातार इंक्रीजिंग रहा है लास्ट 5 कैंडल से ऑन 5 मिनट टाइम फ्रेम। आप कोई भी टाइम फ्रेम पे यहां पे चेक कर सकते हैं। यहां पे एक और इंटरेस्टिंग फीचर मैं आपको दिखा देना चाहूंगा। अगर मान लीजिए कि आप ऑटोमेटिक स्कैनिंग चाहते हैं तो आप यहां पे टेक लाइव पे क्लिक कर सकते हैं। यहां पे आप अलर्ट फ्रीक्वेंसी सिलेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मान लीजिए मैंने 1 मिनट सिलेक्ट किया तो अब क्या होगा, एवरी 1 मिनट ऑटोमेटिकली रन होगा स्कैन, अ, स्कैनर और आपको अलर्ट मिल जाएगा। आप, अ, मोबाइल ऐप डाउनलोड कर सकते हैं अगर आपको सारे अलर्ट्स अपने फोन पे चाहिए तो। आप ब्राउजर पे भी सारे अलर्ट्स पा सकते हैं। आपको सिर्फ Streak को ओपन रखना है अपने ब्राउजर में, सारे नोटिफिकेशंस आपको अपने ब्राउजर में भी मिल जाएंगे। सो टेक लाइव पे क्लिक करके आप इसको लाइव लेके जा सकते हैं। बहुत ही सिंपल है, राइट। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड या फिर थोड़ा सा और एडिशनल कंडीशंस के साथ देखते हैं। अब एक Strategy बना के देखते हैं Open Interest को किस प्रकार से Strategy में भी यूज किया जा सकता है। So again, uh, will go to the Streak platform. ये एक सेल Strategy है। Streak प्लेटफॉर्म पे चलते हैं। Strategies में जाके क्रिएट Strategy पे आप क्लिक करेंगे। सो टाइम फ्रेम हम यहाँ पे 15 मिनट सिलेक्ट करने वाले हैं और पोजीशन हमारा सेल रहेगा। क्वांटिटी यहाँ पे 10 डालेंगे। मार्केट जो है काफी बुलिश है, काफी टाइम से आप जान रहे हैं, फिर भी हम सेल कंडीशन यहाँ पे बना रहे हैं। क्लोज एंट्री कब लेना है हमें? हमें एंट्री लेना है जब क्लोज Price क्रॉसेस बिलो हो जाए, किससे? DEMA, double exponential moving average 21। Click on done. उसके साथ साथ हम एक OI कंडीशन भी डालने वाले हैं, जैसे कि हमने स्लाइड्स में देखा था। OI कंडीशन को डालना है हमें यहां पे, एंड पीरियड मीन 10 Open interest minus open interest minus one higher than number zero. इसमें हम Volume का कंडीशन ऐड नहीं कर रहे हैं सिंप्लिसिटी के लिए। Volume का भी कंडीशन हम देखेंगे आ, आने वाले strategies में कि Open Interest के साथ साथ Volume को भी किस प्रकार से सेम Strategy में यूज किया जा सकता है। सो, आइए इसमें कुछ कॉन्ट्रैक्ट्स ऐड कर देते हैं। मैं एक बास्केट यूज करूँगा यहाँ पे फ्यूचर्स का बास्केट, जिससे मेरे को यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट्स मिल जाएँगे। आप अपना खुद का बास्केट बना सकते हैं यहाँ पे जाके बास्केट्स में। बास्केट से बेसिकली इजी हो जाता है अगर आप मल्टीपल स्टॉक्स या फिर मल्टीपल कॉन्ट्रैक्ट्स एक साथ ऐड करना चाहते हैं अपने Strategy में, यहाँ पे जाके आप बास्केट को क्रिएट कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो इंडिविजुअली भी यहाँ से सर्च करके ऐड कर सकते हैं। सो, ये सारी चीजें ऐड हो गई हैं। स्टॉप लॉस हम यहाँ पे एग्जिट के लिए यूज करेंगे two percent and target will use four percent. So हमारी सारे कंडीशंस रेडी हैं, इसको एक नाम दे देते हैं। एक बार और मैं आपको एंट्री कंडीशन समझा देता हूं। हम एंट्री तब ले रहे हैं जब close price D M A twenty के ट्वेंटी वन के नीचे क्रॉस कर रहा है, उसके साथ साथ Open Interest जो है लास्ट टेन कैंडल्स में राइजिंग है, करेक्ट। और हमने क्यों राइजिंग लिया है वो आप समझ जाएंगे आगे, मैं कुछ आपको थियरी भी एक्सप्लेन करूंगा चल के कि price, volume, open interest इन सबको कंबाइन करके किस प्रकार से एनालिसिस करते हैं, right. So let us run our back test. Back test को रन करने के लिए हम रेडी हैं। मैं क्लिक करूंगा सेव एंड बैक टेस्ट पे और हमें यहां पे बैक टेस्ट रिजल्ट देखने के लिए मिल जाएगा। सो, जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हमें सारे रिजल्ट्स मिल गए हैं। और बेस्ट थिंग यह है कि इस यहाँ पे हम जो विन टू लॉस रेशियो है वो काफी अच्छा देख पा रहे हैं, राइट। इवन दो निफ्टी या फिर ओवरऑल मार्केट जो है काफी बुलिश था, फिर भी हमने एक सेल Strategy बनाई और उसमें अच्छा विन टू लॉस रेशियो भी अचीव किया है यहाँ पे, करेक्ट। सो बेसिकली आपको अगर इन डेप्थ एनालिसिस करना है तो आप उस स्टॉक पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ब्रोकरेज बटन भी मिल जाएगा, बहुत सारी डिटेल्ड बैक टेस्ट रिपोर्ट भी आपको देखने के लिए मिल जाएगी। अब मान लीजिए कि आपको कुछ मॉडिफिकेशंस करना है, आप यहाँ पे जाके मॉडिफिकेशंस करके वापस बैक टेस्ट रन करके चेक कर सकते हैं कि उसका प्रभाव क्या होता है आपकी Strategy पे। और एक बार आपने सारा एनालिसिस कर लिया, Strategy डेवलप कर ली, फिर आप उन स्टॉक्स को सिलेक्ट कर सकते हैं जो आप ट्रेड करना चाहते हैं, स्टॉक्स या फिर कॉन्ट्रैक्ट, एंड then आपको क्लिक करना होगा डिप्लॉय बटन पे। यहाँ पे काफी सारे ऑप्शंस है, अगर चाहें तो क्वांटिटी को चेंज कर सकते हैं। क्वांटिटी अगेन यहाँ पे लॉट्स में, Streak प्लेटफॉर्म पे जब आप क्वांटिटी डालते हैं तो वो लॉट्स में होता है, टेन मीन्स टेन लॉट्स। और strategy life for one day, यानी कि आपको कितने दिन ट्रेड करना है Strategy को, साइकिल वगैरह, ये सारे ऑप्शन सिलेक्ट करके आप या तो फिर पेपर ट्रेड के लिए जा सकते हैं या फिर लाइव trading के लिए जा सकते हैं। पेपर trading में जो है रियल मनी यूज नहीं होता है, पेपर trading में वर्चुअल कैपिटल का यूज होता है। सो आप अगर लाइव मार्केट में अपनी Strategy को टेस्ट करना चाहते हैं और रिस्क भी नहीं करना चाहते हैं अपने रियल कैपिटल को, तो आप पेपर trading का इस्तेमाल कर सकते हैं। सो ये हो गया हमारा एक Strategy एग्जाम्पल। आइए हम वापस स्लाइड्स पे चलेंगे और देखते हैं, कुछ और नई चीजें सीखेंगे, राइट। फाइनली इंटरेस्टिंग टॉपिक जिसका सभी को इंतजार था I guess, price, volume और Open Interest को कंबाइन करके किस प्रकार से एनालिसिस किया जाता है। सो, मान लीजिए कि Price ऊपर जा रहा है स्टॉक का, Volume भी ऊपर जा रहा है और Open Interest भी ऊपर जा रहा है, तो इसका मतलब यह है कि ट्रेंड जो है बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग है, नए लॉन्ग बिल्डअप होते जा रहे हैं मार्केट में। Price ऊपर जा रहा है, Volume नीचे जा रहा है, OI भी नीचे जा रहा है। इसका मतलब यह है कि ट्रेंड जो है वीक है, अप ट्रेंड जो है ये वीक है। शॉर्ट कवरिंग के कारण जो है स्टॉक अभी फिलहाल ऊपर जा रहा है। और मान लीजिए Price नीचे जा रहा है, Volume ऊपर जा रहा है, OI भी ऊपर जा रहा है, तो इसको कैसे इंटरप्रेट किया जाए? इसका मतलब यह है कि स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड है और शॉर्ट बिल्डअप, नए नए शॉर्ट पोजीशंस बनाए जा रहे हैं उस स्टॉक में। मान लीजिए Price नीचे जा रहा है, Volume भी नीचे जा रहा है और OI भी नीचे जा रहा है। इसका मतलब यह है कि वीक डाउन ट्रेंड है, लॉन्ग अनवाइंडिंग के कारण जो है स्टॉक नीचे जा रहा है और कभी भी रिकवरी हो सकती है स्टॉक में। सो, इस प्रकार से आप एनालिसिस कर सकते हैं। इसका स्क्रीनशॉट आप लेके जरूर सेव कर लीजिए अगर आप सीरियस हैं इसको अपने प्रैक्टिकली यूज करने के लिए या फिर फ्यूचर में रिफर करने के लिए। Correct. Volume versus open interest. तो Volume और Open Interest में फर्क क्या है आखिर? Volume जो है इंक्रीज होता है each time a contract is created और क्लोज्ड। जैसे ही कॉन्ट्रैक्ट बनता है या फिर क्लोज होता है तो Volume जो है वो इंक्रीज हो जाता है। Open Interest कब इंक्रीज होता है? It increases only when new contracts are created. जब भी न्यू कॉन्ट्रैक्ट्स क्रिएट होते हैं तभी Open Interest बढ़ता है। और क्रिएट कैसे होते हैं बेसिकली, कौन क्रिएट करता है इन कॉन्ट्रैक्ट्स को? ऑप्शन सेलर्स। जब कोई आदमी नए ऑप्शन सेलर्स आते हैं मार्केट में, नए कॉन्ट्रैक्ट्स या फिर सेल किए जाते हैं, तब जो है न्यू कॉन्ट्रैक्ट्स बनते हैं मार्केट में। Total volume can not decrease. Total volume जो है वो कभी भी कम नहीं होता है, बढ़ता ही है। और को, अगर कोई ट्रेड नहीं हुआ है तो सेम भी रह सकता है, बट कम तो नहीं होगा। बट Open Interest कम भी हो सकता है, ज्यादा भी हो सकता है और सेम भी रह सकता है। It is total of all the transactions taking place. जितने भी ट्रांजैक्शंस होते हैं उन, उनको ऐड कर दिया जाता है। और Open Interest बेसिकली वही आउटस्टैंडिंग कॉन्ट्रैक्ट्स या फिर जो ओपन कॉन्ट्रैक्ट्स हैं टोटल वो होते हैं। It indicates cash flow in and out of the market.
तो स्कैनर एग्जाम्पल टू, दूसरा स्कैनर बना के देखते हैं इंटरेस्टिंग। इन तीनों को जो भी हमने यहाँ पे सीखा था ply, price, volume and open interest को कंबाइन करना, वो यहाँ पे हम अप्लाई करेंगे अपने नेक्स्ट स्कैनर और Strategy एग्जाम्पल में। सो, यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं कि जो पीरियड मैक्स फाइव ईएमए, मतलब Price भी नीचे जा रहा है, Volume भी नीचे जा रहा है एंड Open Interest जो है वो भी नीचे जा रहा है, तो तीनों नीचे जा रहे हैं। That means ये वाला सिनेरियो वीक डाउन ट्रेंड वाला सिनेरियो, उसको हम स्कैन करके देखते हैं। सो आइए Streak प्लेटफॉर्म पे चलते हैं और इस स्कैनर को बना लिया जाए। Streak पे आने के बाद आप क्लिक करेंगे स्कैनर में और हम जाएंगे क्रिएट स्कैनर पे। सो, हमने प्रीवियस जो बनाया था स्कैनर वो हमने बनाया था फ्यूचर्स के लिए। इस बार हम देख लेते हैं कि अगर हमें ऑप्शंस में स्कैन करना है तो किस प्रकार से किया जाए। सो, यहाँ पे निफ्टी वीकली सिलेक्ट कर लेते हैं, weekly options contract. Time frame आप अपने हिसाब से यहाँ पे चूज कर सकते हैं। आइए कंडीशंस को क्रिएट करते हैं। सबसे पहले हम यूज करेंगे पीरियड मैक्स फंक्शन का, यहाँ पे डालेंगे हम फाइव। सो आप जैसे जैसे मैं बना रहा हूं उस तरह से बनाते रहिए और एक्सप्लेनेशन भी मैं साथ साथ में देता रहूंगा। यहां पे हम डालेंगे डायरेक्ट Price ना यूज करके हम ईएमए का यूज करने वाले हैं। जो ईएमए है वो फॉलिंग है, राइट। सो यहां पे हम पीरियड यूज करेंगे five, close, done, minus, minus क्या, प्रीवियस कैंडल का EMA, right, period five, offset minus one, field close, done, lower than number zero, right. So EMA five जो है Price का वो फॉलिंग है, वो हमने बना लिया। अब सिमिलरली Open Interest के लिए भी कंडीशन बनाएंगे। So again period max five, open interest type करता हूं मैं यहां पे, एंड Open Interest का भी मूविंग एवरेज अवेलेबल है जिसको हम यूज करेंगे यहां पे। पीरियड फाइव टाइप में एक्सपोनेंशियल जीरो माइनस, और हम ये जीरो माइनस माइनस वन क्यों कर रहे हैं वो आपको मैंने समझाया था, बट एक बार वापस बता देता हूं। सो, अगर फॉलिंग है, अगर गिर रहा है, right, so present value minus previous value जो है नेगेटिव होगी, यानी कि जीरो से कम होगी, और इस चीज को हमें पांच कैंडल्स पे चेक करना है, इसीलिए हमने इस प्रकार से कंडीशंस को बनाया है। अगेन Open Interest को सिलेक्ट करेंगे, minus one, M A period five, exponential, right, lower than number zero. Add another condition, इस बार हम बनाएंगे Volume के लिए फाइव। Volume का भी मूविंग एवरेज अवेलेबल है और हम उसी का इस्तेमाल करने वाले हैं। Exponential five minus again volume minus one, type में एक्सपोनेंशियल पीरियड फाइव, फिर से लोअर देन नंबर जीरो, राइट। इसको नाम दे देते हैं और फाइनली क्लिक करेंगे स्कैन एंड सेव पे। सो, जैसा कि आप देख रहे हैं ये सारे जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं इसमें जो मूविंग एवरेज है Price का, Open Interest का एंड Volume का, वो तीनों नीचे की तरफ जा रहे हैं। सो, इसी कॉन्सेप्ट पे बेस्ड हम अब एक Strategy बना के उसे बैक टेस्ट करेंगे Streak प्लेटफॉर्म पे, राइट। सो सेम कंडीशन है एग्जैक्टली, और जैसे कि हमने देखा था ये वाला सिनेरियो हमने बनाया है वीक डाउन ट्रेंड का। सो हम इस सिनेरियो में अगर बाइंग करते हैं तो क्या होगा उस चीज को बैक टेस्ट करके चेक करने वाले हैं Streak प्लेटफॉर्म पे। तो फिर से हम चलेंगे Streak पे एंड आपको ये कंडीशंस वापस बनाने की कोई जरूरत नहीं है। यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग ऑप्शन है कन्वर्ट इनटू Strategy, जो मेरी हेल्प करेगा सेम कंडीशंस को कॉपी करने में एक Strategy में, राइट। क्वांटिटी हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं फाइव मिनट टाइम फ्रेम एंड यहाँ पे हम कुछ स्टॉक्स ऐड करेंगे और उनको ऑप्शंस में कन्वर्ट करेंगे। सो, एक मिक्स्ड बैग का स्टॉक्स है, अलग-अलग सेक्टर्स के स्टॉक्स हैं कुछ, उसको हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे। और हमें तो बैक टेस्ट करना है ऑप्शंस पे, ये तो है स्टॉक्स, तो इसको कन्वर्ट करने के लिए ऑप्शंस में आपको उस पर क्लिक करना है। ऑप्शंस के डायनेमिक कॉन्ट्रैक्ट में। अब डायनेमिक कॉन्ट्रैक्ट क्या है तो इस पे क्लिक करके मैं आपको बताता हूं। ये है डायनेमिक कॉन्ट्रैक्ट। बेसिकली यहां पे आप कॉल या पुट जो भी ट्रेड करना चाहें सिलेक्ट करेंगे और डायनेमिक इसलिए कहा जाता है because आपको मैनुअली स्ट्राइक सिलेक्ट करने की जरूरत नहीं है। आप यहां पे डिफाइन कर देंगे कि कौन सा आपको ट्रेड करना है, at the money, in the money, out the money, उसके हिसाब से जो स्ट्राइक Price है वो अपने आप सिलेक्ट होती रहेगी। सो, अगर आप एट द मनी ट्रेड करना चाहते हैं जीरो सिलेक्ट कीजिए, इन द मनी करना चाहते हैं माइनस, आई मीन अगर एक स्ट्राइक नीचे करना चाहते हैं एट द मनी के तो माइनस वन, एक स्ट्राइक ऊपर करना चाहते हैं तो प्लस वन। इस प्रकार से आप सिलेक्ट कर सकते हैं, minus two, minus three, plus two, plus three, कुछ भी। सो, uh, मैं एट द मनी करना चाहूंगा तो मैं जीरो सिलेक्ट करूंगा और, uh, एक्सपायरिंग में आप करंट या नेक्स्ट सिलेक्ट कर सकते हैं। एक्सपायरी टाइप मंथली वीकली आप सिलेक्ट कर सकते हैं। ऑर्डर टाइप, जब मतलब कि ये जो एंट्री कंडीशन यहाँ पे हमने बनाई है वो फुलफिल होती है अगर चार्ट पे, तब आप क्या करना चाहते हैं, आप लॉन्ग जाना चाहते हैं, बाई करना चाहते हैं कॉन्ट्रैक्ट को, या फिर शॉर्ट जाना चाहते हैं। मैं सिलेक्ट करूंगा लॉन्ग। यहाँ पे ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, प्लीज इसे ध्यान से समझ लीजिए। चेंज फ्रीक्वेंसी, यानी कि आपका जो एट द मनी स्ट्राइक है वो किस रेफरेंस से सिलेक्ट होना चाहिए। अगर मैं यहाँ पे डे ओपन सिलेक्ट करता हूं तो मेरा एट द मनी स्ट्राइक जो है वो डे ओपन के रेफरेंस से सिलेक्ट होगा। डे ओपन का जो भी प्राइस है उसको रेफरेंस में लेकर के सिलेक्ट किया जाएगा। अगर मैं कैंडल सिलेक्ट करता हूं तो जिस कैंडल पे मेरा ट्रेड बन रहा है उस कैंडल का क्लोज प्राइस रेफरेंस में लेकर के आ, मेरा at the money strike selection होगा, राइट। सो हम यहां पे कैंडल ही रहने देंगे। क्लिक करते हैं डन पे। हमारा डायनेमिक कॉन्ट्रैक्ट बन गया है स्टॉक का। बाकी सारे स्टॉक्स के लिए भी बना लेते हैं, राइट। सो सारे हमारे डायनेमिक कॉन्ट्रैक्ट्स रेडी हैं। अगर आप चाहते हैं तो इंडिविजुअल स्ट्राइक्स भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि आपको कोई पर्टिकुलर स्ट्राइक ही ट्रेड करनी है तो उसको भी आप जाके यहां पे डाल सकते हैं। कंडीशंस हमारी रेडी हैं। सो एग्जिट कब करना चाहते हैं? अब हमने एंट्री ले ली, एग्जिट भी करना पड़ेगा। I want to exit if three percent stop loss is hit और एट परसेंट टारगेट हिट हो जाए। एडवांस्ड ऑप्शंस में कुछ ऑप्शंस देख लेते हैं। मैं इसको एम आई एस से सी एन सी कर देना चाहूंगा। एंड बहुत सारे एडवांस ऑप्शंस और भी अवेलेबल हैं। एलोकेशन कैसे करना है आपको, टीपीएसएल का टाइप भी आप चेंज कर सकते हैं। ये सारे ऑप्शंस भी अवेलेबल हैं। अगर आपको डाउट आ रहा है डेफिनेटली कमेंट में बताइए या फिर हमें ईमेल कीजिए। इसको एक नाम दे देते हैं, राइट। एंड फाइनली इसको बैक टेस्ट करके चेक कर लेते हैं। क्लिक करेंगे सेव एंड बैक टेस्ट पे। सो हमारा बैक टेस्ट रन होने लगा है। यहां पे हमें रिजल्ट्स भी क्विकली देखने के लिए मिल जाएंगे। सो, यहां पे आप देख पा रहे हैं टोटल सिग्नल्स, कितने सिग्नल्स थे, कितने विन्स, कितने losses, winning streak, losing streak, max drawdown. So यहां पे तीन हमें कॉन्ट्रैक्ट्स का आ चुका है रिजल्ट। अगर आप इन डेप्थ एनालिसिस करना चाहते हैं तो आप उस पर्टिकुलर कॉन्ट्रैक्ट पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे ब्रोकरेज और बाकी सारे और ऑप्शंस, ट्रांजैक्शन डिटेल्स, सारी चीजें आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगी, राइट। सो इस प्रकार से आप स्ट्रैटेजी को बैकटेस्ट कर सकते हैं स्टॉक्स पे, फ्यूचर्स पे, ऑप्शंस पे, एक्सेट्रा। बट ऑब्वियसली अगर आप OI यूज कर रहे हैं तो आपको करना होगा या फिर फ्यूचर्स में या तो फिर ऑप्शंस में ही, not directly on cash market stocks, right. So again अगर आप सेटिस्फाइड uh, हैं, ट्रेड करना चाहते हैं, सिलेक्ट करके डिप्लॉय पे क्लिक कर सकते हैं। पेपर ट्रेड करना चाहते हैं, पेपर ट्रेड करके देख लीजिए। लाइव करना चाहते हैं तो टेक लाइव पे आप क्लिक कर सकते हैं। This is how it is done.
सो, आइए एक समरी देख लेते हैं। अगर सारे पॉसिबल ट्रांजैक्शंस की मैंने यहाँ पे समरी बनाई है आप लोगों के लिए जो आप रिफर कर सकते हैं। अगर आपको पता लगाना है कि इस प्रकार का trading हो रहा है तो उससे OI पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा तो आप इसको रिफर करेंगे। कॉम्प्लिकेटेड uh, बिल्कुल भी नहीं है, बहुत सिंपल है, मैं आपको समझा देता हूं। ये बेसिकली मैंने एक सेलर के रेफरेंस से बनाया है, राइट। सो मान लीजिए कि मुझे सेल करना है पांच कॉन्ट्रैक्ट, तो उससे OI पे क्या इंपैक्ट आएगा, OI बढ़ेगा या कम होगा, वो दो चीज पे डिपेंड करती है। फर्स्टली आपका इनिशियल पोजीशन क्या है, आपके पास कितने कॉन्ट्रैक्ट्स हैं फिलहाल, आपका पोजीशन क्या है, जीरो है, आप लॉन्ग हो या फिर आप शॉर्ट हो, इस चीज पे डिपेंड करेगा। सेकेंडली आपसे खरीद कौन रहा है उस पे भी डिपेंड करेगा, राइट। उसका पोजीशन क्या था इनिशियल, प्लस माइनस या फिर जीरो, क्या पोजीशन था, इन दो चीजों पे आपका डिपेंड करेगा कि OI इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा। फर्स्ट पे आ जाते हैं। मान लीजिए कि मेरे पास जीरो पोजीशन है इनिशियली और मैं माइनस फाइव यानी कि फाइव शॉर्ट करना चाहता हूं, राइट। तो इस सिनेरियो में आ, मेरे शॉर्ट किए हुए कौन खरीदेगा, तीनों में से कोई भी खरीद सकता है, इन तीनों में से। पर्सन ए, मान लीजिए कि अगर पर्सन ए खरीदता है, उसके पास इनिशियल पोजीशन जीरो है, राइट। बाय करने के बाद उसके पास प्लस फाइव आ जाएगा। तो यहां पे चेंज इन OI कितना हुआ, प्लस फाइव, because यहां पे पांच नए कॉन्ट्रैक्ट्स इंट्रोड्यूस हुए हैं मार्केट में, पांच नए कॉन्ट्रैक्ट्स बनाए गए हैं और Volume भी पांच से बढ़ेगा because पांच कॉन्ट्रैक्ट्स की trading यहां पे हुई है। मान लीजिए पर्सन सी ने बाय किया, पर्सन बी ने नहीं, सी ने कर लिया, उसके पास इनिशियली टेन कॉन्ट्रैक्ट्स ऑलरेडी थे, अब हो जाएंगे फिफ्टीन और माइनस फाइव करके मैंने नए कॉन्ट्रैक्ट्स बनाए हैं, सो यहां पे OI चेंज भी प्लस फाइव हो जाएगा एंड Volume फाइव। अब ये सिनेरियो इंटरेस्टिंग है, इसमें जो आप OI है जीरो है। अब ये क्यों जीरो है उसको देखिए। इनिशियल पोजीशन पर्सन डी के पास माइनस टेन था, ओके। अब उसको माइनस टेन से माइनस फाइव पे आना है, तो उसने क्या किया, अपने माइनस फाइव को ट्रांसफर कर दिया, because ए को, मुझे या फिर जो भी पर्सन है उसे माइनस फाइव पोजीशन चाहिए थी, तो डी ने अपने माइनस फाइव पोजीशन को यहां पे जस्ट ट्रांसफर कर दिया है। यहां पे इस सिनेरियो में अगर ये trading होती है ए और डी के बीच में, तो यहां पे मार्केट में कोई नया कॉन्ट्रैक्ट तो इंट्रोड्यूस नहीं हो रहा है, राइट। सो OI बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ, बट trading तो हुई है, that is why volume जो है फाइव है। सिमिलरली मान लीजिए मेरे पास इनिशियली टेन पोजीशंस है, अगेन अगर मैं आ, सेल करना चाहता हूं, प्लस फाइव पे आना चाहता हूं प्लस टेन से, तो तीन पॉसिबल सिचुएशन हो सकती है, या तो पर्सन बी खरीद ले मुझसे, या फिर सी, या फिर डी, राइट। बी के पास जीरो है, इसके पास प्लस टेन है, इसके पास माइनस टेन है। सो इस केस में zero change, no change at all, but इस केस में एक्चुअली माइनस फाइव यानी कि डिक्रीज होगा OI, because यहां पे जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं वो क्लोज हो रहे हैं, बट यहाँ पे जो है जस्ट ट्रांसफर ऑफ पोजीशंस हो रहा है, राइट। एक आदमी के पास से दूसरे आदमी के पास पोजीशन जा रही है, दैट्स ऑल। सो यहाँ पे आ जाते हैं थर्ड केस में, इनिशियल पोजीशन मेरा माइनस टेन है मान लीजिए, फाइनली मुझे माइनस फाइव करके मेरा फाइनल पोजीशन माइनस फिफ्टीन करना है। अगेन तीन सिनेरियोज है, इनिशियल पोजीशन किसी के पास जीरो है वो ले सकता है, आ, वो मेरे बाय कर सकता है, या तो फिर पर्सन सी जिसके पास इनिशियली टेन है, या फिर पर्सन डी जिसके पास माइनस टेन है। और इन तीन सिनेरियो में जो भी OI चेंज होगा, Volume चेंज होगा, यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, राइट। सो आई होप, uh, आपको कॉन्सेप्ट, uh, समझ आ गए हैं सारे। अगर पोजीशंस क्लोज हो रहे हैं तो OI जो है डिक्रीज होगा, अगर सिर्फ पोजीशंस ट्रांसफर हो रहे हैं एक जगह से दूसरी जगह तो OI में नो चेंज होगा। अगर नए कॉन्ट्रैक्ट्स बन रहे हैं, नए, uh, इंट्रोड्यूस हो रहे हैं मार्केट में नए कॉन्ट्रैक्ट्स, तो जो आपका OI है वो इंक्रीज होगा। आप इसको ध्यान से देख लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट भी लेके आप रख सकते हैं रेफरेंस के लिए। और इसमें कोई अगर आपको डाउट आ रहा है तो डेफिनेटली कमेंट्स में बताइए, या फिर ईमेल आईडी support at the rate Streak dot tech पे आप हमें लिख के बता सकते हैं। So thank you everyone, it's a pleasure to have all of you with us towards the end of this webinar. Uh, आप सभी का शुक्रिया हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए। अगर आपके कोई भी प्रश्न है, सुझाव है या फिर डाउट्स है तो बेझिझक हमें हमारी email ID support at the rate Streak dot tech पे लिख के बताइए, कमेंट्स में भी बता सकते हैं। अगर आप चाहते हैं मैं किन्हीं और टॉपिक्स पे वीडियोस बनाऊं तो वो भी आप मुझे सजेस्ट कर सकते हैं कमेंट्स में या फिर ईमेल आईडी पे। अगर आप हमें फॉलो करना चाहें तो हम अवेलेबल हैं यूट्यूब, ट्विटर एंड टेलीग्राम पे, आप हमें फॉलो कर सकते हैं। और पहली बार अगर आप Streak प्लेटफॉर्म पे लॉगिन कर रहे हैं तो आपको डेमो रिक्वेस्ट का भी ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा, आप अपना नंबर प्रोवाइड करके एक पर्सनलाइज्ड डेमो भी बुक कर सकते हैं। तो आइए इस webinar को यहीं पे समाप्त किया जाए। Thank you everyone, have a nice day ahead, good bye, see you next time.